So hi and welcome to this another episode with me Arshi. और ये वीडियो जो है वो College रिव्यू है जिसकी रिक्वेस्ट लाइव सेशन में स्टूडेंट ने की थी। College का नाम है bit mesra। ये College जो है वो इंजीनियरिंग के लिए जाना जाता है, पर क्योंकि ये MBA भी कराता है तो हम इसके MBA का रियलिटी चेक करने वाले हैं। So let's get started. So welcome back to this episode. I think you know बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो इंजीनियरिंग के लिए काफ़ी नोन है, पर क्योंकि उनका फ़ीस स्ट्रक्चर कंपैरेटिवली उन कॉलेजेस से जो सिर्फ और सिर्फ MBA करा रहे होते हैं उनसे कम होता है। And that is the reason कई बार रीजन की वजह से, कई बार फीस की वजह से, या फिर कई बार उस College का नाम हमने सुन रखा होता है, हम सोचते हैं should I really opt for this college. And उन्हीं में से College है कॉल्ड bit mesra, राइट। काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ये College जो है डेडिकेटेड है to space engineering and rocketry, you know, way back in 1964, right. उसके अलावा आई मीन अगर आप अबाउट में भी देखेंगे तो ज़्यादातर इंजीनियरिंग डोमेन में ही है। मेरी टीम ने पूछा मैम ये अबाउट में डालना है नहीं डालना है, बिकॉज यहाँ पे सारी बातें इंजीनियरिंग की है, तो मैंने बोला डाल दो, बिकॉज है क्या कि क्योंकि ये इंजीनियरिंग के लिए नोन College है तो यू नो सारी चीज़ें आपको वेबसाइट पे भी इंजीनियरिंग सेंट्रिक मिलेगी। वेबसाइट पे placement तक की इंफॉर्मेशन नहीं है, पर क्योंकि मैंने स्टूडेंट से कनेक्ट किया है that is the reason I will be able to tell you कि कैसा ये College है। सो हाईलाइट्स में बात करें, 1955 में स्टैब्लिश्ड है, डीम्ड यूनिवर्सिटी है। uh, यहाँ पे थोड़ा सा you know I think campus size ज़्यादा ही दिखा दिया है। नाक का अक्रेडिटेशन है, यूजीसी एआईसीटी अप्रूव्ड है, मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है, 3200 यूजी पीजी इंटेक है, 2000 प्लस फैकल्टीज यहाँ पे लिखे हैं, क्लासरूम ये सारे आई थिंक गेस्ट फैकल्टीज सारे मिला के हैं, और ऑनलाइन ऑफलाइन जो है वो एजुकेशन यू नो कहीं ना कहीं admission मोड है। रैंकिंग में कई सारी रैंकिंग में आता है, पर हम हमेशा यही कहते हैं जब रैंकिंग की बात होती है प्लीज़, अभी रिसेंटली मैंने एनआईआरएफ रैंकिंग को रोस्ट किया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल पे जाके चेक करिए कि ऐसे ऐसे कॉलेजेस जो लिस्ट में हैं जिनको आईएम से पहले रखा गया है, तो रैंकिंग तो है वो बिल्कुल रिलायबल नहीं है, भले वो एनआईआरएफ की हो या प्राइवेट रैंकिंग हो, तो उसके बेसिस पे admission लोगे तो तुम्हें लगेगा यार ये क्या हो गया। ये कुछ एमओयूज हैं राइट इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से। देन उसके बाद अगर हम स्पेशलाइजेशन की बात करें तो बिजनेस एनालिटिक्स है, एचआर है, आईटी ऑपरेशन साथ में है, मार्केटिंग है एंड फाइनेंस है, राइट। College सबसे ज्यादा नोन जो है वो कहीं ना कहीं मार्केटिंग के लिए है। जिस स्टूडेंट से मैं बात करी थी उसका कहना मार्केटिंग के लिए फैकल्टीज अच्छे हैं, बिजनेस एनालिटिक्स के लिए कुछ अच्छे हैं कुछ अच्छे नहीं हैं। वैसे 120 सीट्स का इंटेक है, बट दो सेक्शन, एक में आई थिंक 50 स्टूडेंट, एक में नियर अबाउट 40 स्टूडेंट है। This is as per students. तो मैं एक बार इसको रीवेरीफाई भी कर लेती हूँ। यस, दो सेक्शंस है, एक में 50 के आसपास स्टूडेंट है और एक में 40 के आसपास स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं हैं।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं, CAT, MAT, XAT, CMAT, then उसके बाद जीडीपीआई होता है, देन admission होता है। admission प्रोसेस बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। जिन स्टूडेंट से मैं बात कर रहा, एक का 55 था, एक का सी मैट में 65 परसेंटाइल था, तो कम परसेंटाइल पे भी आप इस College को थ्रू जीडीपीआई टारगेट कर सकते हैं। और जैसे मैंने बताया 120 सीट्स है, पर सिर्फ 90 बच्चों का admission हुआ था, दैट मीन्स सीट्स काफी सारी बच जाती हैं, तो और इजीली admission जो है वो मिल जाता है, बिकॉज वो अपनी सीट MBA की पूरी तरह से फिल नहीं कर पा रहे हैं। देन इसके बाद अगर हम बात करें रिजर्वेशन, एससी 15% दे रखा है, एसटी 7.5% विद डिसेबिलिटी 5% का रिजर्वेशन क्राइटेरिया है। यहाँ पे एलुमनाई मेंशन है, बट फीस स्ट्रक्चर किसी चीज की भी इंफॉर्मेशन नहीं है, तो मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देती हूँ। यहाँ पे पहले एक स्लाइड जाने के बाद एक स्लाइड ऐड कर देती हूँ। जिस स्टूडेंट से मेरी बात हो रही थी उसका कहना था कि they are paying a fees structure of near about 6 lakh और ऑलमोस्ट 95, 96, 97% बच्चे जो है रेसिडेंशियल, मतलब रेसिडेंशियल प्रोग्राम है, बट कुछ एक्सेप्शनल केसेस के लिए ऐसा है कि ठीक है उन्होंने हॉस्टल ऑप्ट नहीं किया, बट अगर आप हॉस्टल के साथ देखेंगे तो आप 2 से 2.5 लाख रुपए जो है वो हॉस्टल का मान सकते हैं। तो जो फीस स्ट्रक्चर टोटल बैठेगा वो एट, एट पॉइंट फाइव लाख पड़ेगा। ये उस स्टूडेंट को कहीं ना कहीं पड़े हैं जो अभी सेकेंड ईयर में है, तो इस साल अगर थोड़ा और वेरिएशन हुआ तो ये 19-20 थोड़ा सा और ज्यादा हो जाएगा। तो that is the fees structure, that is the hostel fees, eight, eight point five lakh का इन्वेस्टमेंट है, राइट। आई थिंक हम स्पेशलाइजेशन की ऑलरेडी बात कर चुके हैं। इंटर्नशिप की अगर मैं बात करूं तो ये 2 इंटर्नशिप कराता है, एक विंटर की जो कंपलसरी नहीं होती, आपको खुद से ढूंढनी पड़ती है, और, अ, देन उसके बाद, अ, ये 1 मंथ की होती है। देन समर में इंटर्नशिप होती है 2 मंथ की, ये कंपलसरी होती है और ये कहीं ना कहीं College प्रोवाइड करता है। इंजीनियरिंग के कंपैरिजन ये उतना अच्छा नहीं है, पहली चीज आपको ये समझनी है, क्योंकि ये इंजीनियरिंग सेंट्रिक College है, तो ये आप बिल्कुल अवॉइड नहीं कर सकते। इस साल का हाईएस्ट पैकेज MBA का जो है वो 14 का है, ये 14 लाख का गया है। एवरेज बच्चे का कहना था सात छह लाख के आसपास का एवरेज पैकेज है। अब कई सारी कंपनीज इस साल आई थी, ईवाई भी आई थी, टाटा प्ले आई थी, बार्कले आई थी, डेटा अभी आया नहीं है ऑफिशियल, रिलायंस आई थी, आदित्य बिरला आई थी। स्टूडेंट का एंड में ये कहना था कि अगर आप फीस के हिसाब से देख रहे हैं तो, तो आप कंसिडर कर सकते हैं, बट अगर आप ओवरऑल पिक्चर में देख रहे हैं कि MBA सेंट्रिक College, तो उस केस में आपको दूसरे ऑप्शंस को कंसिडर करना चाहिए। लोएस्ट पैकेज 4.5 लाख का है। देन उसके बाद अगर हम बात करें तो क्लब्स जो हैं वो सारे ही क्लब्स काफी एक्टिव हैं, फैकल्टीज कुछ अच्छे हैं, कुछ मीडियम है, कुछ अच्छे नहीं भी हैं as per students. And all in all you know अगर आप आरओआई के टर्म्स में देख रहे हैं तो आप चाहो तो देख सकते हो, बाकी अगर आपका पर्सपेक्टिव, आपका रिक्वायरमेंट कुछ और है तो then in that case you have to look for other colleges. कौन से कॉलेजेस, नीचे एक profile analysis form दिया है जिसको फिल करके आप डिटेल्स ले सकते हैं और अपने सारे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो ये कुछ एलुमनाई हैं, MBA 1988, MD IDFC Bank, right, Pulkit Tiwari ji, MBA 88 डायरेक्टर गूगल पे इंडिया, तो काफ़ी नोटेबल एलुमनाई। मैं एक और चीज़ मेंशन करूँ, स्टूडेंट ऑल्सो मेंशन कि एक अच्छी चीज़ College की ये है कि एलुमनाई जो है वो आते रहते हैं, they have lot of events जहाँ पे वो College के एलुमनाई को बुलाते हैं और वो आपको हेल्प करते हैं कैसे आप अपने करियर को प्लान कर सकते हैं, क्या सारी चीज़ें। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये स्कॉलरशिप है राइट जो आपको मिल सकती है merit based, need based, compassionate ground, staff members के लिए। आप चाहो तो इनके लिए अप्लाई कर सकते हो। That's all about this episode. Do let me know your feedback in the comment section below. Do not forget to like, share and subscribe.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.